दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों आज के प्रैक्टिस सेट में हम सॉल्व करेंगे उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित किए जाने वाले यूपीपीसीएस प्रारंभिक परीक्षा के लिए सामान्य अध्ययन यानी जनरल स्टडीज के महत्वपूर्ण प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट। ये प्रश्न लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित किए जाने वाले अन्य परीक्षाओं जैसे आर ओ आर ओ यानी समीक्षाधिकारी, सहायक समीक्षाधिकारी, गवर्नमेंट इंटर कॉलेज प्रवक्ता, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज और एल टी ग्रेड आदि परीक्षाओं के सामान्य अध्ययन खंड के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। तो आइए शुरू करते हैं यूपीपीसीएस प्रारंभिक परीक्षा के लिए सामान्य अध्ययन के महत्वपूर्ण प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट। पहला प्रश्न है दोस्तों, विद्युत उत्पन्न करने के लिए कौन सी धातु का उपयोग होता है? ऑप्शन देखिए, यूरेनियम, लोहा, तांबा या एल्यूमिनियम। तो सही उत्तर है यूरेनियम। और आप जानते हैं कि यूरेनियम एक रेडियो एक्टिव धातु है और परमाणु ऊर्जा से विद्युत के उत्पादन के लिए रिएक्टर में यूरेनियम का उपयोग ईंधन के रूप में किया जाता है। तो याद रखिएगा, विद्युत उत्पन्न करने के लिए यूरेनियम को परमाणु ईंधन के रूप में प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है, सोने को घोला जा सकता है किसमें? सल्फ्यूरिक एसिड में, नाइट्रिक एसिड में, तीन भाग हाइड्रोक्लोरिक एसिड और एक भाग सांद्र नाइट्रिक एसिड के मिश्रण में, या फिर हाइड्रोक्लोरिक एसिड में। तो सही उत्तर है ऑप्शन सी, तीन भाग हाइड्रोक्लोरिक एसिड और एक भाग सांद्र नाइट्रिक एसिड के मिश्रण में। दोस्तों आप जानते हैं कि सोना एक नोबेल धातु है, उसे घोलने के लिए अम्लराज यानी एक्वारेजिया का निर्माण किया जाता है। अम्लराज तीन भाग सांद्र हाइड्रोक्लोरिक एसिड और एक भाग सांद्र नाइट्रिक एसिड के मिश्रण से बनता है। अगला प्रश्न है, जब वैद्युत ऊर्जा गति में परिवर्तित होती है तब, देखिए कोई ऊष्मा की हानि नहीं होती, पचास प्रतिशत ऊष्मा की हानि होती है, तीस प्रतिशत ऊष्मा की हानि होती है या फिर अस्सी प्रतिशत ऊष्मा की हानि होती है। तो याद रखिएगा, जब विद्युत ऊर्जा गति में परिवर्तित होती है तो तीस प्रतिशत ऊष्मा की हानि होती है। अगला प्रश्न है दोस्तों, किसी कमरे को ठंडा किया जा सकता है कैसे? पानी के बहने से, संपीड़ित गैस को छोड़ने से, रसोई गैस से या ठोस को पिघलाने से। तो सही उत्तर है संपीड़ित गैस को छोड़ने से। दोस्तों संपीड़ित या कंप्रेस्ड गैस को छोड़ने से कमरे को ठंडा किया जा सकता है। एयर कूलर में संपीड़ित गैस ही प्रयुक्त होती है, जिससे किसी कमरे या अन्य स्थान को ठंडा किया जाता है। तो जो एयर कंडीशनर है उसमें संपीड़ित गैस प्रयोग की जाती है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रकाश में सात रंग होते हैं, इनको अलग करने का क्या तरीका है आपको बताना है। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? आप जानते हैं कि श्वेत प्रकाश जो है, ये सूर्य का श्वेत प्रकाश सात रंगों के प्रकाश से मिलकर बना होता है और एक प्रिज्म से रंगों को अलग-अलग किया जा सकता है, क्योंकि प्रिज्म से होकर गुजरने पर अलग-अलग तरंग दैर्घ्य के कारण ये सातों रंग के प्रकाश अलग-अलग होकर वर्णपट या स्पेक्ट्रम का निर्माण करते हैं। तो याद रखिएगा, प्रकाश के सात रंग होते हैं, इन रंगों को अलग करने का तरीका प्रिज्म है। प्रिज्म से ये रंग एक स्पेक्ट्रम के रूप में अलग हो जाते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, ग्लोबलाइजेशन या वैश्वीकरण के पीछे मुख्य विचार क्या है? ऑप्शन देखिए, राष्ट्रों के बीच मित्रता प्राप्त करना, अंतर्राष्ट्रीय विवादों का समाधान, आपसी सामान्य दृष्टिकोण रखते हुए समस्त अंतर्राष्ट्रीय समुदाय के साथ कार्य करना, या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो उत्तर है वैश्वीकरण या ग्लोबलाइजेशन के पीछे मुख्य विचार आपसी सामान्य दृष्टिकोण रखते हुए समस्त अंतर्राष्ट्रीय समुदाय के साथ कार्य करना है। अगला प्रश्न है दोस्तों, अम्ल वर्षा या एसिड रेन होती है कैसे? कारखानों से, पेट्रोल से, कोयला जलाने से या लकड़ी से? तो सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? सही उत्तर है एसिड रेन या अम्ल वर्षा कारखानों से होती है। वातावरण में उपस्थित carbon dioxide, sulphur dioxide, nitrogen oxide, nitrous oxide आदि के द्वारा प्रदूषण उत्पन्न होने के कारण जो वातावरण में उपस्थित जल की मात्रा से ये नाइट्रोजन के ऑक्साइड, नाइट्रिक एसिड और दोस्तों देखिए कार्बन डाइऑक्साइड और जो सल्फर डाइऑक्साइड होते हैं सल्फ्यूरिक अम्ल का निर्माण करते हैं, जिससे कि जो है एसिड रेन या जो अम्ल वर्षा होती है। अगला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, प्रश्न संख्या आठ, सबसे छोटा दिन कब होता है? ऑप्शन है आपके 22 दिसंबर, 23 सितंबर, 23 जून या 23 अप्रैल। तो सही उत्तर है 22 दिसंबर को। दोस्तों सबसे छोटा दिन 22 दिसंबर को होता है, सबसे बड़ा दिन 21 जून को होता है। 21 मार्च और 23 सितंबर को दिन और रात समान अवधि के होते हैं। अगले प्रश्न पर आते हैं, महासागर में ऊंची जल तरंगें कैसे उत्पन्न होती हैं? देखिए, भूकंप से, सूर्य से, तारों से या चंद्रमा से। तो सही उत्तर है चंद्रमा से, ऑप्शन डी। आप जान लीजिए पूर्णिमा के दिन महासागर में बृहद ज्वार भाटा आता है, जबकि सप्तमी और अष्टमी को लघु ज्वार भाटा आता है। चूँकि चंद्रमा अन्य तारों की अपेक्षा पृथ्वी के ज़्यादा नज़दीक है, इसलिए ये पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल को ज़्यादा प्रभावित करता है। इसी से महासागर में ऊंची जल तरंगें उत्पन्न होती हैं और चंद्रमा की ज्वारोत्पादक शक्ति सूर्य की तुलना में दो दशमलव एक सात गुना अधिक है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, राजा राम मोहन राय के द्वारा ब्रह्म समाज की स्थापना की गई थी कब? तो आप जानते हैं 1828 यानी 1828 में राजा राम मोहन राय द्वारा ब्रह्म समाज की स्थापना की गई थी और 1865 में केशव चंद्र सेन ने आदि ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। अगला प्रश्न है दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र संघ यानी यूएनओ की सुरक्षा परिषद में निम्नलिखित में से कौन सा देश अस्थायी सदस्य नहीं है? जापान, अमेरिका, ब्रिटेन या फ्रांस? तो सही उत्तर है जापान। जापान दोस्तों यूनाइटेड स्टेट्स के सिक्योरिटी काउंसिल यानी सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य नहीं है। और आप जानते हैं कि 15 सदस्यीय संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में संयुक्त राज्य अमेरिका, रूस, ब्रिटेन, फ्रांस और चीन पाँच अस्थायी सदस्य हैं। दस अस्थायी सदस्य होते हैं जिनमें प्रत्येक पाँच सदस्यों का चुनाव दो वर्ष के अंतराल पर किया जाता है। तो पाँच अस्थायी और दस अस्थायी सदस्य होते हैं सुरक्षा परिषद में। पाँच अस्थायी सदस्यों में आप जान लीजिए अमेरिका, रूस, ब्रिटेन, फ्रांस और चीन हैं। अगला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र संघ के वर्तमान महासचिव कौन है? Kofi Annan, U Thant, Kurt Waldheim या इनमें से कोई नहीं? तो सही उत्तर है इनमें से कोई नहीं, क्योंकि आप जान लीजिए संयुक्त राष्ट्र संघ के वर्तमान महासचिव एंटोनियो गुटरस हैं, जो कि पुर्तगाल के हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत में आर्थिक सुधार का जनक किसे कहा जाता है? पंडित जवाहरलाल नेहरू को, इंदिरा गांधी को, मनमोहन सिंह या पीवी नरसिम्हा राव को? तो सही उत्तर है डॉक्टर मनमोहन सिंह को। आप जान लीजिए भारत में उदारीकरण की शुरुआत सन उन्नीस सौ बानवे से हुई। डॉक्टर मनमोहन सिंह ने पीवी नरसिम्हा राव सरकार में वित्त मंत्री के पद पर रहते हुए भारत में आर्थिक सुधारों की प्रक्रिया प्रारंभ की। इसका परिणाम ये है कि आज भारत विश्व की चौथी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। अगला प्रश्न मध्यकालीन भारत के इतिहास से है। गुलाम वंश का प्रथम शासक कौन था? इल्तुतमिश, कुतुबुद्दीन ऐबक, रजिया या फिर बलबन? तो गुलाम वंश का प्रथम शासक कौन था आपको बताना है। तो सही उत्तर है कुतुबुद्दीन ऐबक। दोस्तों गुलाम वंश, इसका संस्थापक कुतुबुद्दीन ऐबक था। इसने 1206 से 1210 ईस्वी तक शासन किया। इसके बाद इल्तुतमिश जो है सुल्तान बना और इल्तुतमिश को गुलाम वंश का वास्तविक संस्थापक कहा जाता है। लेकिन गुलाम वंश का पहला शासक कुतुबुद्दीन ऐबक था, जो कि मोहम्मद गोरी का गुलाम था। अगला प्रश्न है दोस्तों, मेगस्थनीज की पुस्तक का नाम क्या है? तो बहुत ही आसान सा प्रश्न है, मेगस्थनीज की पुस्तक इंडिका है और इससे मौर्यकालीन प्रशासन की नगर व्यवस्था और सामाजिक जीवन के बारे में विस्तृत जानकारी मिलती है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, न्यायमूर्ति यूसी बनर्जी आयोग का गठन किया गया था किसके लिए? 2002 के गोधरा घटना की जांच के लिए, सिख दंगों की जांच के लिए, चारा घोटाले की जांच के लिए या उपर्युक्त में से कोई नहीं? तो सही उत्तर ऑप्शन ए 2002 के गोधरा घटना की जांच के लिए। दोस्तों, गोधरा में साबरमती एक्सप्रेस में 27 फरवरी 2002 को हुए अग्निकांड की जांच कर रहे न्यायमूर्ति यूसी बनर्जी की अध्यक्षता में गठित जांच समिति के कार्यकाल में तीन माह की वृद्धि की गई थी और इस समिति का कार्यकाल 4 जून 2005 तक था। तो कुल मिलाकर यूसी बनर्जी आयोग 2002 के गोधरा दंगों की जांच के लिए गठित किया गया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत के प्रधानमंत्री मुख्य हैं राज्य सरकार के, केंद्र सरकार के, राज्य और केंद्रीय सरकार दोनों के या उपर्युक्त में से कोई नहीं? तो भारत के पीएम यानी प्राइम मिनिस्टर केंद्रीय सरकार के मुख्य होते हैं और आप जानते हैं कि भारत का प्रधानमंत्री केंद्रीय सरकार का प्रमुख होता है। अनुच्छेद चौहत्तर एक में कहा गया है कि मंत्रिपरिषद का प्रधान प्रधानमंत्री होगा। वो संघ की कार्यपालिका के प्रशासन संबंधी और विधान विषयक प्रस्थापनाओं संबंधी मंत्रिपरिषद के सभी विनिश्चय से राष्ट्रपति को अवगत कराता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, All India Trade Union Congress का प्रथम अध्यक्ष कौन था? V V Giri, S A Dange, Pandit Jawaharlal Nehru या लाला लाजपत राय? तो सही उत्तर लाला लाजपत राय। दोस्तों, All India Trade Union Congress की प्रथम अध्यक्षता लाला लाजपत राय ने की थी और इसकी पहली जो बैठक है 1920 में की गई थी और लाला लाजपत राय ने अक्टूबर 1920 में बम्बई अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। अगला प्रश्न आपको बताना है कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन था? ऑप्शन है चैम्बरलेन, चर्चिल, क्लीमेंट एटली या मैकडोनाल्ड। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? Winston Churchill. दोस्तों देखिए, भारत छोड़ो आंदोलन 1942 1942 के दौरान इंग्लैंड का प्रधानमंत्री लॉर्ड चर्चिल था, जिसका कार्यकाल 1940 से उन्नीस सौ चौवन था। अगला प्रश्न है, मगध की राजधानी कौन सी थी? यानी मगध की पहली राजधानी कौन सी थी आपको बताना है। पाटलिपुत्र, वैशाली, गिरिव्रज या राजगृह या फिर चंपा। तो सही उत्तर है गिरिव्रज या राजगृह मगध की प्रथम राजधानी थी। मगध की प्रथम राजधानी गिरिव्रज थी। बाद में उदयन ने राजधानी को गिरिव्रज से पाटलिपुत्र स्थानांतरित किया था।
अगला प्रश्न देखिए, आसान सा प्रश्न है कि नंद वंश के बाद मगध पर किस राजवंश ने शासन किया था? तो उत्तर है मौर्य वंश ने। दोस्तों, आप जान लीजिए कि 344 ईसा पूर्व में अंतिम नंद शासक घनानंद का वध करके चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्य साम्राज्य की स्थापना की थी। तो नंद वंश के बाद मगध पर मौर्य साम्राज्य का शासन हुआ था। अगला प्रश्न है, मौर्य काल में शिक्षा का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र कौन सा था? देखिए, वैशाली, नालंदा, तक्षशिला या उज्जैन। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? तक्षशिला। दोस्तों, मौर्य काल में तक्षशिला शिक्षा का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र था और इस बात की पुष्टि बौद्ध ग्रंथों और चीनी यात्रियों के वृत्तांतों से होती है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत में पंचायती राज व्यवस्था सर्वप्रथम राजस्थान में और कहाँ पर आरंभ की गई थी? तो भारत में सबसे पहले पंचायती राज व्यवस्था सबसे पहले राजस्थान और किस अन्य राज्य में प्रारंभ की गई थी आपको बताना है। हरियाणा, गुजरात, उत्तर प्रदेश या आंध्र प्रदेश? तो सही उत्तर है आंध्र प्रदेश। दोस्तों, भारत में पंचायती राज का उद्घाटन सबसे पहले 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को तत्कालीन प्रधानमंत्री पंडित नेहरू द्वारा राजस्थान के नागौर जिले में किया गया। इसके बाद आंध्र प्रदेश तथा अन्य राज्यों में इस व्यवस्था को अपनाया गया था। अगला प्रश्न है, जैसे जैसे अर्थव्यवस्था विकसित होती है, राष्ट्रीय आय में तृतीय क्षेत्र यानी टर्शियरी सेक्टर का अंश जो है पहले घटता है फिर बढ़ता है, पहले बढ़ता है फिर घटता है, बढ़ता जाता है या स्थिर रहता है। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? सही उत्तर बढ़ता जाता है। आप जान लीजिए, जैसे जैसे अर्थव्यवस्था का विकास होता है, राष्ट्रीय आय में तृतीय क्षेत्र यानी सेवा क्षेत्र का अंशदान बढ़ता जाता है। अगला प्रश्न है, दूसरी पंचवर्षीय योजना की रूपरेखा किसने तैयार की थी? देखिए, B N Gadgil, V K R V Rao, P C Mahalanobis या सी एन वकील। तो सही उत्तर है प्रशांत चंद महालनोबिस। दोस्तों, आप जान लीजिए कि द्वितीय पंचवर्षीय योजना पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित थी। ये योजना 1956 से 1961 तक थी और इस योजना का लक्ष्य था उद्योगों को प्राथमिकता, राष्ट्रीय आय में साढ़े चार प्रतिशत की वार्षिक वृद्धि और रोजगार सृजन। तो याद रखिएगा, द्वितीय पंचवर्षीय योजना की रूपरेखा पीसी महालनोबिस के द्वारा तैयार की गई थी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विषय समवर्ती सूची यानी कंकरेंट लिस्ट में है? कृषि, शिक्षा, पुलिस और रक्षा। तो सही उत्तर है शिक्षा। दोस्तों, आप जान लीजिए कि समवर्ती सूची में राष्ट्रीय जलमार्ग, परिवार नियोजन, जनसंख्या नियंत्रण, समाचार पत्र, कारखाना, आर्थिक और सामाजिक योजना और जो है शिक्षा इसमें शामिल है।
अगला प्रश्न है, भारत में सबसे अधिक काफ़ी या कहवा उत्पन्न करने वाला राज्य कौन सा है? महाराष्ट्र, कर्नाटक, तमिलनाडु या केरल में? तो सही उत्तर आपका कर्नाटक हो जाएगा। दोस्तों आप जान लीजिए, भारत में कहवा उत्पादन का छप्पन प्रतिशत हिस्सा केवल कर्नाटक राज्य से उत्पादित होता है। अगला प्रश्न है, देखिए, निष्क्रिय विरोध या पैसिव रेजिस्टेंस के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? महात्मा गांधी, विपिन चंद्र पाल, बाल गंगाधर तिलक या अरविंद घोष ने? तो सही उत्तर ऑप्शन डी, निष्क्रिय प्रतिरोध के सिद्धांत का प्रतिपादन अरविंद घोष ने किया और इस सिद्धांत का प्रतिपादन उन्होंने अपनी पुस्तक वंदे मातरम में किया है। उनका मानना था कि अंग्रेजों को भारत अविलंब छोड़ देना चाहिए, जब तक अंग्रेज ऐसा नहीं करते तब तक उनके खिलाफ विरोध प्रदर्शन जारी रहना चाहिए। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत का कौन सा राज्य सर्वाधिक अभ्रक यानी माइका का उत्पादन करता है? तो उत्तर है बिहार। दोस्तों बिहार के विभाजन के बाद यहाँ के अभ्रक उत्पादन का अधिकांश क्षेत्र झारखंड में चला गया है। तो अब ये जो है अभ्रक का उत्पादन झारखंड हो जाएगा, लेकिन इसमें विकल्प में झारखंड नहीं दिया गया था, तो झारखंड में सर्वाधिक अभ्रक उत्पादन किया जाता है। अगला प्रश्न और आज के प्रैक्टिस सेट का आखिरी प्रश्न है कि पीतल के बर्तनों को कलई करते समय गर्म बर्तन के सफाई के लिए प्रयोग किए जाने वाले अमोनियम क्लोराइड चूर्ण से निकलने वाला धुआं क्या होता है? तो ये अमोनिया और हाइड्रोक्लोरिक एसिड का धुआं होता है। जब पीतल के बर्तनों को कलई किया जाता है तो गर्म बर्तन की सफाई के लिए प्रयोग किया जाने वाला अमोनियम क्लोराइड चूर्ण से निकलने वाला धुआं अमोनिया और हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है। अमोनिया अल्प मात्रा में उपस्थित होता है और प्रायः मृत प्राय जीव जंतुओं और वनस्पतियों के सड़ने पर अमोनिया गैस बनती है। तो दोस्तों ये था आज का प्रैक्टिस सेट। यूपीपीसीएस प्रारंभिक परीक्षा और आरओ आरओ यानी समीक्षाधिकारी, सहायक समीक्षाधिकारी तथा अन्य लोक सेवा आयोगों जैसे अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा आयोजित किए जाने वाले परीक्षाओं के लिए सामान्य अध्ययन के महत्वपूर्ण प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for civil services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। नमस्कार।